चाउमीन अगर आप रेस्टोरेंट में खाने जाओगे तो आपको महँगी मिलेंगी और अगर आप घर में बनाते हो तो ये सस्ती भी बनेगी और ज़्यादा बन जाएँगी। सबसे पहले आपने लेनी है एक कैप्सिकम, उसे, उसके आपने बीज निकाल लेने हैं और उसे जुलियन कट कर लेना है। बहुत ज़्यादा मोटा नहीं आपने करना, बारीक कट करना है। और एक आपने कैरेट लेनी है, उसे भी आपने बारीक बारीक लंबा लंबा काट लेना है। उसके बाद आपने बंद गोभी लेनी है और उसे भी आपने काट लेना है। फिर एक पैन लेना है, उसके अंदर आपने Oil डालना है और चॉप करके आपने उसके अंदर डालना है Garlic. थोड़ी देर आपने इसे भून लेना है ताकि उसकी स्मेल ना आए। और Chicken भी आपने लंबाई में काट के डाल देना है और इसे आपने अच्छे से ना कुक कर लेना है। जब Chicken आपका अच्छे से कुक हो जाए तो आपने इसके अंदर प्याज डाल देना है, वो भी आपने लंबाई में ही काटना है। अच्छे से आपने इसे एक से दो मिनट के लिए मिक्स करना है। फिर आपने इसके अंदर डाल देनी है और जो वेजीज हमने रेडी की थी ना, कट की थी, वो डाल देनी है इसके अंदर। अच्छे से आपने मिक्स करनी है। बंद गोभी आपने अभी नहीं डालनी, वो आपको पता है जल्दी कुक हो जाती है, तो वो हम लास्ट में ऐड करेंगे। वेजिस को आपने अच्छे से सौटे कर लेना है और इसे आपने इसके अंदर डालना है स्पाइसेस, नमक, काली मिर्च और फिर आपने सॉसेस डालनी है, वो आपको स्क्रीन में नज़र आ रही हैं। और अच्छे से आपने इसे करना है मिक्स। और जो Spaghetti है ना, वो आपने बॉयल कर लेनी है पानी में डाल के नमक और आपने Oil डाल के इसे कर लेना है बॉयल। आप नूडल्स भी यूज़ कर सकते हो। और Cabbage हमने लास्ट पे ऐड करनी है और अच्छे से मिक्स करना है। आपकी मज़ेदार सी चाउमीन रेडी हो जाएगी। फिर आपने इसे सर्व करना है और अपना फीडबैक आपने लाजमी देना है।
टेस्टी लग रहा है।